हेलो दोस्तों, तो आज हम करने वाले हैं टॉपिक टाइप्स ऑफ पंप्स। देखिए पंप्स के बहुत सारे टाइप्स होते हैं हमारे, और उसमें से कुछ आपको मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। बहुत ही अच्छे तरीके से यहाँ पे एनिमेशन के थ्रू हम समझेंगे। तो सबसे पहले हमारे पास जो पंप्स आने वाले हैं वो अलग-अलग टाइप के, उसमें सबसे पहले मैं शुरू करने वाला हूँ वो हमारे पास है एक्सटर्नल गियर पंप। देखिए कुछ इस तरह का होगा, यहाँ पे हमारे पास शाफ्ट है, यहाँ पे शाफ्ट है, यहाँ से देख सकते हैं आप, यहाँ पे ये वाली शाफ्ट जो है ये एक ड्राइविंग मेंबर है। ड्राइविंग मेंबर का मतलब क्या है कि इसको तो आगे अभी देखो गियर पंप है, लेकिन पंप को चलाएगा कौन? कोई तो चलाएगा ना, एक्सटर्नल पावर देनी पड़ेगी, चाहे वो आप इंजन से दो, चाहे आप मोटर से दो, जैसे मर्जी दो, इसको नहीं पता, इसको तो चाहिए क्या, इसको घुमाने वाला कोई चाहिए, इसको भाई को पकड़ के कोई घुमाएगा तभी ये चलेगा, ये कहता भाई मैं कैसे चलूंगा। तो ये ड्राइविंग मेंबर है, ड्राइविंग मेंबर है। और दूसरा ये वाला पार्ट जो है वो हमारा ड्रिवन मेंबर है। ओके, ड्रिवन मेंबर है। और दो पार्ट हमारे पास, ड्राइव और ड्रिवन। तो हमारे पास होता क्या है कि गियर यूज किए हुए हैं, दो गियर और एक्सटर्नल, मतलब हमारे पास आपस में जुड़ा हुआ है वो एक्सटर्नल टाइप है। जब ये रोटेट करेंगे ना, इस तरह से रोटेट करेंगे, यहाँ पे लो प्रेशर क्रिएट होगा, वैक्यूम क्रिएट होगा। ऑब्वियसली आपको बर्नौलीज पता होना चाहिए, जब हम स्पीड अप करते हैं जब चीजों को, तो लो प्रेशर यहाँ पे क्रिएट होता है। यहाँ पे जब लो प्रेशर क्रिएट होगा तो यहाँ से जो इनलेट होगा, फ्लूइड अंदर आएगा, अंदर आने से यहाँ से ट्रैप होकर यहाँ से निकलकर यहाँ चला जाएगा। तो उसके कारण क्या होगा कि इनलेट यहाँ से देखिए यहाँ पैकेट बन रहे हैं एक तरह से, और ये बाहर निकाल दिया, ठीक है। ये गियर पंप हमारे पास होता है। और दूसरी चीज यहाँ पे देखने वाली है कि यहाँ से जो फ्लूइड है इधर नहीं आ रहा, क्योंकि ये क्या है, यहाँ पे एक तरह से लॉकिंग हो रही है। ये नहीं है कि हम इधर फ्लूइड को कर रहे हैं और ये वापस आ रहा है, नहीं, ऐसा नहीं है, क्योंकि यहाँ पे लॉकिंग हो रही है और जो आउट जा रहा है फ्लूइड वो वापस नहीं आ सकता हमारे पास, सिंपल सी बात। तो ये हमारे पास एक्सटर्नल गियर पंप होता है, एक्सटर्नल गियर पंप होता है, तो यहां से अंदर नहीं आएगा। ओके, एडवांटेजेस देखिए, कुछ एडवांटेजेस हैं। हाई स्पीड, ठीक है, स्पीड टू प्रेशर रेशो इसकी हाई है, क्वाइट ऑपरेशन है, शांत है, बहुत ज्यादा कर कर आवाजें नहीं करेगा, बड़ा आराम से भाई साहब चलेंगे। ओके, क्वाइट ऑपरेशन है। Variety of build material option, अलग अलग मटेरियल से आप इसको बिल्ड कर सकते हैं। आप प्लास्टिक का भी कर सकते हैं, आप लोहे का भी कर सकते हैं, स्टील का कर सकते हैं। तो अकॉर्डिंग टू हमारी स्पेसिफिकेशन, हमारे जैसे रिक्वायरमेंट होगी उसी तरह से हम कर सकते हैं, इसकी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग होगा। ओके, ये कुछ एडवांटेजेस हुए। अब देखिए disadvantages, bushing wear in liquid areas. तो हमारे जो बुशेस हैं, इसके इसके बुशेस है, वो बुशिंग जो है वो खराब होने स्टार्ट हो जाती है, वो लिक्विड एरिया में खराब होने स्टार्ट होती है। फिक्स्ड एंड क्लियरेंस, तो इसके एंड की क्लियरेंस जो है वो फिक्स है हमारे पास। उसके कुछ डिसएडवांटेज, लेकिन हमारे पास एडवांटेजेस काफी होते हैं इसके।
Okay, internal gear pump, internal gear pump कौन से है हमारे पास? ये देखिए यहाँ पे इंटरनल गियर पंप लगा हुआ है। इसकी कंस्ट्रक्शन पहले देख लीजिए एक बार ना, मैं आपको कंस्ट्रक्शन दोबारा दिखा दूं इसकी। ये देखिए यहां से देखिए और यहां से देखिए, दो, अ, इसके जो इनलेट यहां से है और आउटलेट यहां से है। तो ये जो आपका ये एक पाइप जुड़ेगा इनलेट से और ये पाइप जुड़ेगा आउटलेट से। तो ये किस तरह से दिखेगा, तो इसलिए इसको ओपन करके हम देखते हैं। तो ये इस तरह का दिखेगा हमें, ये इस तरह का दिखेगा। और ये जब चलेगा हमारे पास, देखिए ये इनर गियर है, इसलिए इसे इंटरनल गियर पंप बोल देते हैं। ओके, एक्सटर्नल और इंटरनल, ये इंटरनल है, ये आउटर गियर है, ये इनर गियर है। जब ये रोटेट करेगा, अब सेम हमारे पास फंक्शनिंग है। देखिए इनलेट यहाँ से आया और ये, ये देखिए ये गया और ये देखिए फ्लूइड ऊपर जा रहा है, ये फ्लूइड ऊपर जा रहा है। तो इनलेट और आउटलेट पोर्ट, जैसे कि मैंने पहले ही आपको वीडियो में, अ, स्टार्टिंग में बता दिया कि किस तरह से हमारे पास होता है। तो ये एरिया जो है यहाँ से ये आगे लेके जा रहा है। तो एडवांटेजेस देखते हैं इसके कुछ advantage. Smooth pulse, pulseless flow है इसका। पल्सलेस क्या होगा, खड़खड़, अ, अ, भी बीच में अचानक से ज़्यादा आना या कम आना, है ना, तो पल्स, अ, अलग-अलग नहीं है, स्मूथ है, ये आराम से चलेगा। Slightly more horse power for size, तो हमारे पास उसी साइज का हॉर्स पावर थोड़ी सी इसकी क्या है, इंक्रीज कर जाती है। नेक्स्ट देखिए डिसएडवांटेज क्या है, higher cost, limited size range, low to moderate pressure rating. तो ये थोड़ी सी डिसएडवांटेज है कि अरे महंगा तो पड़ेगा भाई, इंटरनल गियर बना रहे हो, इंटरनल गियरिंग करने में थोड़ा सा खर्चा तो आएगा ही, लेकिन क्या करें, जहां हमें, अ, अच्छा काम, अच्छा कुछ मिलने लगता है तो उसकी प्राइस तो लगता है, ठीक है, प्राइस तो लगता है, कुछ चीज़ हमें अच्छी चाहिए तो उसका प्राइस तो लगेगा। ओके, लिमिटेड साइज रेंज है, साइज में लिमिटेड है और low to moderate pressure rating है, प्रेशर रेटिंग बहुत ज़्यादा हाई आपको नहीं मिलेगी, बहुत ज़्यादा हाई प्रेशर आपको इससे नहीं मिलेगा। फ्यू सोर्सेज ऑफ मैन्युफैक्चरिंग, तो बहुत कम मैन्युफैक्चरिंग। नेक्स्ट है रोटरी वेन। अब ये बड़ा ज़बरदस्त है यार और मेरा फेवरेट है, बड़ा अच्छा लगता है कि किस तरह से भाई ने दिमाग लगाया कि वेन्स लगाए हुए हैं इसके अंदर ना, और ये एरिया क्या किया हुआ है ये थोड़ा सा इसको नोट करना, बड़ा अच्छा दिखा रखा है ये। और ये देखना, ये जो सर्कल यहाँ से बनाएगा ना, देखिए ये यहाँ पे बनाएगा, ये देखिए, तो ये, ये यहाँ पे सेंटर इसका यहाँ है, लेकिन ये पूरा जो सर्कल हमारा यहाँ असेंट्रिक है, ये सेंटर में नहीं है, असेंट्रिक है। असेंट्रिक होने के का हमने बेनिफिट लेना है। तो यहाँ पे ना स्प्रिंग्स लगे होते हैं, ये देखिए स्प्रिंग्स लगे हैं जो ओपन करते हैं और क्लोज करते हैं वेन्स को। वेन्स हमारी ये होती है, ये होती है वेन्स, ये होती है वेन्स, और स्प्रिंग्स हमारे अकॉर्डिंग टू इस पोजीशन से, देखिए यहां से वेन जो है यहाँ पे इतनी वेन है, यहाँ पे ज़्यादा ओपन, यहाँ दूर तक गई है, स्प्रिंग ज़्यादा खुला हुआ है, ज़्यादा खुला हुआ, ज़्यादा, यहाँ कम, यहाँ कम, यहाँ कम, यहाँ कम। तो स्प्रिंग जो है वो ओपन अकॉर्डिंग टू स्पेस हो रहा है। अकॉर्डिंग टू ओपन में क्या होगा, इसमें हमारे पास इनलेट यहाँ से आएगा, इनलेट यहाँ से आएगा और घूमते हुए यहाँ देखिए एरिया जैसे ही कम होता है यहाँ पे हाई प्रेशर से यहाँ बाहर चला जाएगा। तो एरिया जो कम कर रहे हैं वो वेन्स का है, वेन्स की मूवमेंट है। वेन्स क्या कर दिया ना, दिमाग देखो कि मूव कर सकते हैं, वेन्स खुले छोड़ दिए और साथ में स्प्रिंग लगा दिए। भाई जहां तेरी दिल करे, जहां तो कम एरिया मिले वेन्स को धक्का लग जाए, स्प्रिंग छोटे हो जाए, और जहां उसको जगह मिले स्प्रिंग धक्का मार दे। तो हमें दिमाग लगा के इसका रोटरी वेन पंप बनाया हुआ है, रोटरी वेन। ओके, इसके एडवांटेजेस देखिए, low viscosity fluid at high pressure, high pressure पे हमें चाहिए लेकिन लो विस्कोसिटी होनी चाहिए फ्लूइड की, क्या होनी है, लो विस्कोसिटी। तो मैं अकेले अकेले को एक दिन एक्सप्लेन करूंगा, मैं पूरा अलग अलग वीडियो बनाऊंगा हर एक पंप की। अभी सिर्फ एक इंट्रोडक्टरी पार्ट आपको दे रहा हूं जिसमें आपको ये समझना है। Okay, dry run for short period, ठीक है, develop a good vacuum, good vacuum बन सकता है इसके। और डिसएडवांटेज कॉम्प्लेक्सिटी, हाँ कॉम्प्लेक्स तो है भाई, कॉम्प्लेक्स है, थोड़ा सा बनाना भी कॉम्प्लेक्स है इसको, इसकी फंक्शनिंग, इसके जो स्प्रिंग्स हैं वो प्रॉपर तरीके से वर्क करें, अगर स्प्रिंग खराब होते हैं तो किस तरह से रिप्लेस करते हैं, ठीक है। <coughs> Okay, unsuitability for higher pressure, higher pressure के लिए नहीं ले सकते हम इसे, हायर प्रेशर के लिए। Does not run high viscosity fluid, और हाई विस्कोसिटी फ्लूइड भी आप इसे नहीं यूज़ कर सकते। तो हाई विस्कोसिटी वाला जैसे मान लो चाहे हम कहीं कहीं ये नहीं होता पानी इकट्ठा हो जाता बारिश का, उसके मड बन जाता है, तो उसको हम नहीं कंट्रोल कर सकते। ओके, नेक्स्ट देखिए, ये होता है रोटरी वेन। अगला है स्वैश प्लेट पिस्टन पंप, और अजीब सा और जबरदस्त प्लेट है, एक प्लेट है जिसको हमने टेढ़ा कर रखा है। ये प्लेट है हमारे पास जिसको हमने टेढ़ा किया हुआ है। इस प्लेट को हम क्या करेंगे, इस प्लेट को टेढ़ा करके, और यहाँ पे ये देखिए पिस्टन्स हैं हमारे पास, यहाँ पे पिस्टन्स हैं, ठीक है, यहाँ पे पिस्टन्स हैं। ये स्वैश प्लेट जो है थोड़ी सी टेढ़ी हुई हुई है। देखो दिमाग किस तरह से लगाएगा कि ये देखो यहाँ पे ये ओपन हो रहे हैं, देखो तो जैसे रोटरी वेन में था ना कि जगह कम कर दी ज्यादा कर दी, वैसा यहाँ पे ये देखो स्प्रिंग का यूज कर रखा है। यहाँ पे भी ये मूव कर रहे हैं, जैसे जैसे यहाँ आते तो एरिया कम हो जाता है तो धक्का लगता है। ओके, यहाँ पे ज्यादा आपको समझ आने वाला है। अच्छा, और यहाँ पे देखिए इस तरह से चल रहा है, यहाँ से क्या है, यहाँ से इनलेट है, यहाँ से इनलेट का मतलब धीरे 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 पानी सॉरी फ्लूइड जो है इसके अंदर आएगा और बाद में हमारे पास क्या होगा, आउट चलाएगा। तो देखिए फ्लूइड अंदर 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 आ रहा है, अंदर आ रहा है, देखिए बढ़ रहा है फ्लूइड, और फिर बाद में धक्का लग गया, इससे धक्का लग गया। अब धक्का मारना स्टार्ट कर दिया उसने, ये पुश किया पुश किया पुश किया पुश किया, और ये पुश करके उसने फ्लूइड को बाहर निकाल दिया।
ये है swash plate piston pump, swash plate. Okay, तो ये देखिए दिमाग किस तरह से लगाया हुआ है, दिमाग किस तरह से लगाया हुआ है, इसकी वर्किंग बड़े ही अच्छे तरीके से आपको समझ आने वाली है और ये वीडियो आपको बहुत हेल्पफुल होने वाली है, ये मेरी गारंटी है। ओके ओके नेक्स्ट देखते हैं। यहाँ पे डिस्चार्ज स्ट्रोक इस साइड और इन, इनटेक स्ट्रोक इस साइड होगा इसका। लेकिन जो कंस्ट्रक्शन है पूरी इसमें नहीं दिखाई, अलग से आपको दिखाऊंगा। Radial pump, radial pump radial engine की तरह ही, जैसे हमने रेडियल इंजन देखा हुआ है, आपने देखा होगा इसमें, तो ये देखिए ये असेंट्रिक है और ये इस तरह से मूव करता है, ये इस तरह से मूव करता है। और यहाँ से ये देखिए फिर से हमारे पास जैसे पिस्टन सिलेंडर के अंदर अरेंजमेंट होती है पिस्टन की, वैसे हमारे पास मूवमेंट है। और जैसे हमारे पास उसमें सिलेंडर में होता है ना कि इनलेट के लिए और आउटलेट के लिए, और यहाँ से भी हमारे पास इनलेट और आउटलेट होता है, इनलेट और आउटलेट होता है। तो ये देखिए मूव करता है, जब इस तरह से मूव करेगा, ये देखिए मूव कर रहा है, और यहाँ से क्या होगा कि इनलेट और फिर आउटलेट, एक बार इनलेट और फिर एक बार आउटलेट, इस तरह से मूव करेगा। देखो कभी किसी की बारी आ जाएगी इनलेट की, कभी किसी की बारी आउटलेट की, तो अलग अलग टाइम में अलग अलग चल रहा है। तो ये होता है हमारे पास रेडियल पंप, ये रेडियल पंप है, ठीक है। तो ये रेडियल पंप होता है, इसमें हमारे पास क्या होगा, रेडियल पंप आएगा। ओके, ये नेक्स्ट है हमारे पास हैंड पंप, ये नेक्स्ट है हमारे पास हैंड पंप। तो इस हैंड पंप में हम क्या करेंगे, हमारे पास वही है सेम सारा हमारे पास सिलेंडर पिस्टन अरेंजमेंट है, बस ये हैंड से चलता है, हैंड से चलता है, ताकि हमारे पास कहीं पे मान लीजिए इलेक्ट्रिसिटी नहीं है, कहीं हमारे पास प्रॉब्लम है, तो हम क्या करेंगे, हैंड पंप का यूज करेंगे। ये हमारे पास इस तरह से मूवमेंट है इसकी। तो ये देखिए हमारे पास क्या है, ये देखिए ये मूवमेंट कैसे, इनलेट, इनलेट हो गया, अब ये आउटलेट। तो ये हैंड से ही मूव कर देते हैं, हैंड से मूव कर देते हैं, देखिए जहां पे हमें जरूरत है। तो यहाँ इनलेट हो चुका है, फिर आउटलेट के लिए हमारे पास ये देखिए, अब दो वॉल्व ओपन कर दिए, इनलेट हो गया, यहां से आउटलेट हो गया, अब देखिए इनलेट हो गया, यहां से आउटलेट हो गया। तो चेक वॉल्व्स हमारे पास यहाँ पे अलग अलग लगे होते हैं, वॉल्व्स की हेल्प से हम करते हैं। ओके, ये था पंप्स के बारे में। अब मुझे ये बताइए, आपका एक छोटा सा टेस्ट कि हमारे पास एक्सटर्नल गियर पंप कहाँ पर हम यूज करते हैं। कहीं बहुत ही ज़रूरी एक एप्लीकेशन है इसकी जो आम यूज है, मतलब हर किसी को पता होता है। बीइंग ए मैकेनिकल इंजीनियर आपको ये पता होना चाहिए एक्सटर्नल गियर पंप कहाँ पर यूज होते हैं। ये आपने मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना है अगर आपको पता है। देखते हैं कितने स्टूडेंट्स को इसके बारे में पता है। और ये फ्लूइड मैकेनिक्स जो है, फ्लूइड मैकेनिक्स का जो सिलेबस है, theory of machine, strength of material, ये सब कुछ एक पूरा कोर्स में मेरे पास ऐप में अवेलेबल है। आप App Download कर सकते हैं, नीचे लिंक दिया हुआ है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स ओपन करिए और App Download कीजिए, वहाँ पे आपको सारे कोर्सेज मिल जाएंगे। Thank you, thank you so much. और अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक जरूर कर दीजिए। Thank you, thank you so much.